स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से यहाँ पे दो अलग अलग नोटिफिकेशन फाइनली जारी किए जा चुके हैं। कंप्लीट नोटिफिकेशन आपका आ चुका है। साथ ही फॉर्म भरने कब से अप्लाई होंगे, लास्ट डेट क्या होगी, मोडिफिकेशन की डेट, एग्जामिनेशन का पैटर्न, योग्यता, सैलरी, सारी चीज़ें उसमें क्लियर की जा चुकी हैं। तो आइए दोनों नोटिफिकेशन को देखेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो कांस्टेबल की वैकेंसी है, 4000 से ज़्यादा पद हैं उसमें उसमें सभी आईटीआई कैंडिडेट्स जो अपीयरिंग में हों या आईटीआई पास हो चुके हों वो कैंडिडेट्स भी एलिजिबल रहेंगे फॉर्म भरने के लिए। तो आप लोग फॉर्म जरूर भरिएगा। साथ ही एसआई की वैकेंसी भी जारी की गई है, मेल फीमेल के लिए अलग अलग है, पूरी डिटेल देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा अंत तक। एंड चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा। अगर आप भी रेलवे आरपीएफ या कांस्टेबल की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे Kiran institute of career excellence की एक बेहतरीन बुक जो कि लेटेस्ट एडिशन 2024 का एडिशन है, आप यहाँ डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से परचेज कर सकते हैं, जिसमें कि आपको यहाँ पे प्रैक्टिस वर्कबुक मिल जाएगी। जिस तरह का आपका एग्जामिनेशन पैटर्न होता है सेम उसी तरह के पैटर्न पे आपको ये प्रैक्टिस वर्कबुक मिलेगी। इससे आप अपना प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए जो ऑनलाइन एग्जाम होंगे उसकी। 2019 के जो हल प्रश्न पत्र हैं वो भी इसमें दिए गए हैं, व्याख्या सहित दिए गए हैं। तो बहुत ही बेहतरीन बुक आपकी कांस्टेबल की होने वाली है। 22 सेट हैं पूरे। इसी तरह से आप रेलवे सुरक्षा बल में कांस्टेबल के लिए जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स थे, सॉल्व पेपर यहाँ पे पूरे दिए गए हैं, व्याख्या सहित आपको 2019 की सभी शिफ्ट के यहाँ पे जो पेपर हैं आपको मिल जाएंगे। पूरे 41 सेट आपको यहाँ पे सॉल्व कराए गए हैं। इसे भी आप लोग यहाँ पे परचेज कर सकते हैं। बुक स्टोर पे भी मिल जाएगी, साथ में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से ऑनलाइन मंगा सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में। रेलवे अगर सब इंस्पेक्टर की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको भी यहाँ पे प्रैक्टिस वर्कबुक मिल जाएगी हिंदी में, एंड इसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर के जो सॉल्व पेपर्स हैं वो भी मिल जाएंगे। तो इन सभी बुक्स को जो भी आप तैयारी कर रहे हैं उसमें आप परचेज कर सकते हैं। ये यहाँ पे देखिए फुल नोटिफिकेशन है आपका government of India ministry of railways की तरफ से जो जारी किया गया सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस। पहले हम लोग देख रहे हैं आरपीएफ का दो बटा दो हज़ार चौबीस जो आपका सेकंड नोटिफिकेशन उसे देखेंगे, क्योंकि ये कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन है। इसमें सबसे पहले एक चीज याद, याद रखिए, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं वो कांस्टेबल की पोस्ट पे यहाँ एलिजिबल नहीं रहेंगे। फॉर्म की ओपनिंग डेट आपकी है 15 अप्रैल, यानी कल से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होगा आरआरबी की जो सभी वेबसाइट्स हैं वहां से आप फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने का स्टेप बाय स्टेप आप सबको हम वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं फॉर्म भरने में, एक बार कमेंट सेक्शन में यस करके जरूर लिख दीजिएगा। क्लोजिंग डेट होगी 14 मई 2024, पूरे एक महीने का टाइम आपको मिलेगा। मॉडिफिकेशन आप 15 मई से लेकर 24 मई तक कर सकते हैं, यानी 10 दिन का अप्रॉक्स यहाँ भी आपको टाइम मिलेगा चेंज करने का कुछ। कांस्टेबल की अगर हम वैकेंसी की यहाँ बात करें, कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव की, तो यहाँ पे टोटल लेवल 3 की वैकेंसी है, इक्कीस सात सौ यहाँ पे टोटल सैलरी बेसिक होगा आपका इनिशियल पे। इसमें आपको डीए प्लस अदर अलाउंसेस मिलेंगे, तो आपकी सैलरी बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे हो जाएगी। सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड अगर आप फॉलो कर रहे हैं तभी आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। मेडिकल के ऊपर एक पूरा डिटेल वीडियो हमने बनाया, उसे आप लोग देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा बी वन बी टू या ए वन ए टू ये सारी चीज़ें क्या हैं।
18 से 28 साल, जनरली इसमें 25 साल रहती, लेकिन 3 साल की सभी को इस बार वैकेंसी में छूट मिल रही, तो 18 से 28 साल यहाँ पे एज लिमिट होनी चाहिए 1 जुलाई 2024 को। टोटल वैकेंसी कितनी है? टोटल वैकेंसी है 4208। इसमें सिर्फ और सिर्फ अगर आप 10वीं पास आउट हो किसी भी बोर्ड से, किसी भी मान्यता प्राप्त जगहों से, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तो आईटीआई कैंडिडेट्स जो आईटीआई कर रहे हैं वो भी 10वीं पास हैं तभी आईटीआई कर रहे हैं, या आईटीआई कर चुके हैं तब भी आपने 10वीं तो पास ही की है, तो आप ये फॉर्म जरूर भरिएगा। लेवल 1 की जो वैकेंसी आएगी आपकी ग्रुप डी की, उससे कहीं ना कहीं ये वैकेंसी आप सबके लिए ज़्यादा बेहतर होगी अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है और आप मेडिकल स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हैं उस केस में। इसके साथ आप यहाँ देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ दिए गए हैं, जिनका रिजल्ट अभी अवेटिंग है वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। तो फिलहाल तो रिजल्ट सभी का आ जाएगा जब तक ये आपका लास्ट डेट इसकी निकलेगी। लगभग और बोर्ड्स जिनके एग्जाम अभी हुए हैं उनका भी रिजल्ट आ जाएगा, तो वो कैंडिडेट्स भी अगर एज लिमिट फुलफिल करते हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, सिलेक्शन की यहाँ अगर बात करें तो आपका एग्जामिनेशन जो होगा एक सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा आपका। उसके बाद सीबीटी एग्जाम के मेरिट के बेसिस पर आपका फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट लंबाई जो आपकी है चेस्ट एंड इन सब का मेजरमेंट होगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, 10 टाइम्स नंबर वाले वैकेंसीज यहाँ पे बुलाए जाएंगे। एंड इन सब के बाद आपका मेडिकल फिटनेस टेस्ट होगा और उसके बाद आप यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। एग्जाम में आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा, 1/3 का आपको इसमें नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगा, मतलब एक क्वेश्चन पे अगर 3 नंबर आपको मिल रहे हैं तो अगर एक क्वेश्चन गलत करेंगे तो एक नंबर आपका कट जाएगा। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, अगर इसको आप देखेंगे सिर्फ एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको सिर्फ एक आरआरबी से यहाँ पे आरआरसी भरना है। यहाँ देखिए मोर देन वन एप्लीकेशन अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप यहाँ पे फ्यूचर के सभी एग्जामिनेशन से रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। तो आपको सिर्फ एक ही फॉर्म भरना है, यहाँ पे आरआरबी आरआरसी हो या ना हो, आपको सिर्फ एक फॉर्म भरना है, इसमें जोन वाइज ऐसा कुछ अभी वैकेंसी नहीं दिया गया है। ठीक है, अगर यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं, जैसे आप देखें सिग्नेचर हो गया, उसको आपको ब्लॉक या कैपिटल लेटर में नहीं करना, नहीं तो आपको ज्वाइनिंग लेटर या ज्वाइनिंग कराते टाइम भी आपको रिजेक्ट किया जा सकता है अगर फॉर्म गलती से नहीं रिजेक्ट होता उस केस में भी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। एस सी एस टी के कैंडिडेट्स को यहाँ पे फ्री टिकट जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, C B T, P E T, P M T, D V सभी केस में आप यहाँ पे सेकंड क्लास जो स्लीपर क्लास है उसका फ्री आपको पास मिल जाएगा रेलवे का। ठीक है, इसके अलावा वैकेंसीज की अगर बात करें तो वैकेंसीज बढ़ाई या घटाई जा सकती है इन फ्यूचर, बट चांसेस कमी है कि आपकी वैसे ऑलरेडी इतनी कम वैकेंसी जारी की गई तो इसको घटाना नहीं चाहिए। ठीक है, एज लिमिट देखिए यहाँ दी गई है 18 से 25 साल पहले रहती थी, अभी क्या कर दिया गया 18 से 28 साल कर दिया गया। एज लिमिट में अगर छूट की बात करें तो एससी और एसटी कैंडिडेट्स को 5 साल की छूट मिलेगी, ओबीसी कैंडिडेट्स को 3 साल की छूट मिलेगी, एक्स सर्विस मैन जो कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, उनको यहाँ पे 3 इयर्स मिलेगी सर्विस उनका डिडक्शन करने के बाद, ओबीसी में है 6 साल और एससी एसटी में 10 साल। फीमेल कैंडिडेट्स जो उनका यहाँ पे विडो या डिवोर्स हैं उनको यहाँ पे 2 साल की छूट मिलेगी अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी में 5 साल और एससी एसटी में 7 साल की छूट मिलेगी। ये है आपका एज लिमिट का कंप्लीट क्राइटेरिया। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ का पूरा टेबल मिल जाएगा, इसको आप लोग देख सकते हैं। ये कांस्टेबल की वैकेंसी की हम बात कर रहे हैं।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें यहाँ पे तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी बहुत सिंपल रखी गई है आप सबकी, सिर्फ दसवीं पास आप हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नीचे एनेक्सर ए में दिया हुआ है, ठीक है। एग्जाम फीस की बात करें तो सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये फीस होगी। सीबीटी एग्जाम में अपीयर होने के बाद ये चार सौ वापस हो जाएगी। अगर S C S T ex serviceman female minorities या इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास की बात करें ढाई सौ रुपये लगेगी। एग्जाम के बाद पूरे ढाई सौ आपके रिटर्न कर दिए जाएंगे। पेमेंट ऑनलाइन आपको करना होगा, ठीक है, एंड उसके सर्टिफिकेट्स आपको यहाँ पे लगाने होंगे। अब यहाँ आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा एनेक्सर ए, जिसकी हम बात कर रहे हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, इसी में आपको दिख जाएगा। उसके पहले आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस देखिए तो पहले सीबीटी एग्जाम होगा, फिर फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट जिसमें आपकी रनिंग, ऊंची कूद, ये सारी चीज़ें होंगी, फिर फिजिकल मेजरमेंट होगा, फिर आपका डीवी होगा, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे मेडिकल होगा, फिर आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें, जो दसवीं का आपका लेवल है, टेंथ का लेवल है, उसी के लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नब्बे मिनट की ड्यूरेशन होगी, टोटल क्वेश्चन होंगे एक सौ बीस, यानी एक क्वेश्चन पे एक मिनट से कम का टाइम मिलेगा। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। एंड इसके अलावा नॉर्मलाइजेशन आपका होगा क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में फॉर्म होंगे। पासिंग मार्क की बात करें तो अनरिजर्व में पैंतीस परसेंट, ठीक है, अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी में पैंतीस परसेंट, एस सी एस टी में तीस परसेंट मिनिमम पासिंग मार्क रखा गया। इस पे आपको नहीं फोकस करना, आपको मैक्सिमम पे फोकस करना है। सिलेबस पे एक सेपरेट वीडियो हम आप सबके लिए बना देंगे, बाकी जिससे आपको और ज़्यादा क्लियरिटी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट यहाँ पे दिया गया, जिसे पीईटी में अगर देखें तो कांस्टेबल मेल का पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ना होगा, लॉन्ग जंप चौदह फीट की और हाई जंप चार फीट की। कांस्टेबल फीमेल में आपको तीन मिनट चालीस सेकंड में आठ सौ मीटर दौड़ना होगा, नौ फीट की लॉन्ग जंप और तीन फीट की हाई जंप आपको करनी होगी। फिर पीएमटी यहाँ पे है जिसमें आपका हाइट एंड चेस्ट का एक्सपेंशन, ये सारी चीज़ें दी हुई हैं जो आपका यहाँ पे मेजर किया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे चौदह नंबर पेज पे देखने को मिल जाएगी, जिसमें क्या लिखा हुआ है, कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव में यहाँ पे आपका लेवल थ्री इक्कीस सात सौ salary, B one medical standards, PWD यहाँ पे not suitable, tenth pass or equivalent from recognised board. आपने किसी भी बोर्ड से टेंथ पास या उसके जो समकक्ष अगर प्राप्त की है, ठीक है, योग्यता, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। जैसे कोई अन्य बोर्ड से, संस्कृत बोर्ड है, मदरसा बोर्ड, कहीं से भी अगर आपने दसवीं के इक्विवेलेंट कोई चीज़ पास किया है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तो सभी आईटीआई कैंडिडेट्स मौका मत छोड़िएगा। अगर टोटल यहाँ वैकेंसी की बात करें तो कैटेगरी वाइज आप देखिए, मेल कैंडिडेट्स की चौदह सौ पचास पोस्ट है, एससी की पाँच सौ छत्तीस, एसटी दो सौ अड़सठ, ओबीसी की नौ सौ छाछठ, ईडब्ल्यूएस तीन सौ सत्तावन, टोटल पैंतीस सौ सतहत्तर। फीमेल की बात करें तो अनरिजर्व में दो सौ छप्पन, एससी पंचानवे, एसटी सैंतालीस, ओबीसी एक सौ सत्तर, ये तिरसठ, टोटल छः सौ इकतीस। कुल यहाँ पे एक्स सर्विसमैन के लिए कितनी रिजर्व रहेगी तो चार सौ बीस सीट इसमें से दस परसेंट जो होता है वो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व रहेगी, बयालीस सौ में से बयालीस सौ आठ में से चार सौ बीस सीट, ठीक है।
उसी क्रम में आप ये सेकंड नोटिफिकेशन देखेंगे जो कि एसआई का है, एक बटा दो हज़ार चौबीस जिसे यहाँ पे कहा जा रहा है। तो इसमें आप देखें इसका भी फॉर्म भरने का क्राइटेरिया सेम रहेगा। इसमें आपकी सैलरी जो होगी सब इंस्पेक्टर की, इसमें आपकी लेवल सिक्स की सैलरी होगी पैंतीस हज़ार चार सौ आपका इनिशियल बेसिक होगा, यानी इनिशियल सैलरी आपकी पचास हज़ार के आसपास बनेगी। बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ भी है बीस से अट्ठाईस साल, यहाँ अट्ठारह से नहीं बीस से अट्ठाईस साल एज लिमिट रखी गई है। टोटल वैकेंसी कितनी है चार सौ बावन, सभी आरआरबीज में मिला के कुल वैकेंसी कितनी है चार सौ बावन पोस्ट पे यहाँ वैकेंसी है। आगे आप देखेंगे अगर इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, बाकी सिलेक्शन प्रोसेस आप देखिए तो वही है सेम आपका एक सीबीटी एग्जाम होगा जिसमें वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होगी जैसे उसमें दिया गया था, ठीक है। ये और नीचे आप आएंगे तो आपको पूरा पीईटी और पीएमटी का जो स्टैंडर्ड है वो दिख जाएगा, ठीक है। एज लिमिट में तीन साल की छूट यहाँ भी आपको दी गई है, बाकी कैटेगरी वाइज आपको छूट वही मिल जाएगी जो अभी हमने पहले डिस्कस किया, ठीक है। फीस भी वही रखी गई पाँच सौ और ढाई सौ कैटेगरी वाइज, ठीक है। इसके नीचे आप अगर आएंगे तो आपको जो बाकी डिटेल है इस नोटिफिकेशन में दिख जाएगी। ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ हम आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, वहां से आप लोग इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। नब्बे मिनट में एक सौ बीस क्वेश्चन यहाँ भी आपको दिए जाएंगे। सिलेबस जो होगा थोड़ा सा इसका चेंज हो जाएगा, ठीक, उसमें से और इसमें थोड़ा अंतर रहेगा सिलेबस में। इसके बाद आपका जो रनिंग है, ठीक, वो सारी चीज़ें जो हाई जंप है उन सब में भी थोड़ी यहाँ पे छूट दी गई, वहाँ पे चार फीट थी, यहाँ तीन फीट नौ इंच है मेल के केस में, ठीक। तो इसको भी एक बार आप लोग अच्छे से जरूर देख लीजिएगा। और अगर यहाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप जब सबसे नीचे आएंगे तो आपको ये एनेक्सर ए मिल जाएगा जिसमें आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दी गई है। सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पे ग्रेजुएट यानी ग्रेजुएशन आपने पास किया हो, बीए हो सकता है, बीएससी हो सकता है, बीटेक, बी फार्मा, बीकॉम, कुछ भी हो सकता है। ग्रेजुएशन अगर आपने किया है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। बाकी अगर आप फुलफिल कर रहे हैं क्राइटेरिया मेडिकल का एंड अदर स्टैंडर्ड का, उस केस में वैकेंसी बहुत कम कही जाएगी। आप उसी में अगर रिजर्वेशन देखेंगे कैटेगरी वाइज फीमेल्स की वैकेंसी टोटल देखेंगे तो ये सब थोड़ा सा एसआई की वैकेंसी इस बार कम जारी की गई है एंड प्रचार प्रसार इसका खूब किया जा रहा है, तो फॉर्म भी खूब भरे जाएंगे क्योंकि लंबे समय के बाद वैकेंसी आई है। तो आप लोग फॉर्म भर के सही फॉर्म भरिएगा, सभी डॉक्यूमेंट्स जो नहीं है आपके पास उस फॉर्मेट में आप लोग बनवा लीजिएगा क्योंकि सेंट्रल का इसमें कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, जिससे कि आपके फॉर्म रिजेक्शन के चांसेस बिल्कुल कम हो। और अपनी तैयारी जारी रखिए। अन्य vacancies NTPC, JE, group D ये सब भी आने वाली हैं, उसके लिए भी आप लोग तैयार रहिएगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।